हेलो फ्रेंड्स, आज का टॉपिक है Microsoft Office 2003 में आप अपने पर्सनल Gmail अकाउंट को किस तरह से IMAP में कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो गाइज़, आप लोगों से रिक्वेस्ट है वीडियो को स्टार्ट से लेके एंड तक ज़रूर देखें और वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। ठीक है गाइज़, मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा, मैंने अपने यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोज़ अपलोड कर रखे हैं। प्लीज़ आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और वहाँ पर आपसे जो भी रिलेटेड टॉपिक है उसको देखिए। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमने देख सकते हैं आउटलुक ओपन किया है। यहाँ पे हमारे पास Outlook 2003 का सेटअप है जो कि ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है। तो जिस तरह से मैं जो जो ऑप्शन चूज़ कर रहा हूँ, सेलेक्ट कर रहा हूँ, सेम आपको भी सेम प्रोसेस आपको भी रिपीट करना है, अप्लाई करना है। IMAP में सेलेक्ट करके नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे आपको आपका यूज़र नेम डालना है, जो भी आपका नाम है एक्स वाई जेड। मैं यहाँ पे मेरा नाम डाल रहा हूँ, यानी कि मेरे चैनल का नाम डाल रहा हूँ, Grow Your Knowledge. और मैं यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालने वाला हूँ जो मैं कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ। गाइज़, ये Microsoft Office 2003 है जिसमें मैं आउटलुक कॉन्फ़िगर कर रहा हूँ अपने पर्सनल Gmail अकाउंट को। ठीक है, मैंने ऑलरेडी 2013 के ऊपर टॉपिक पे वीडियो बना रखा है, प्लेलिस्ट में अपलोड भी किया है, आप वहाँ पे जाके देख सकते हैं। यूज़र नेम में भी आपका ईमेल आईडी आएगा, पासवर्ड में आपका जो पर्सनल Gmail अकाउंट का पासवर्ड है वो पासवर्ड यहाँ पे रहेगा। और इनकमिंग मेल सर्वर है, आउटगोइंग मेल सर्वर है, हम लोग एक एक करके देखेंगे और वीडियो को ध्यान से देखिए। I hope अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा तो एक सिंगल वीडियो काफ़ी हो जाता है, फिर दूसरे वीडियो को स्किप करके जाने की ज़रूरत नहीं है कॉन्फ़िगरेशन के लिए। ठीक है, यहाँ पे I map dot Gmail dot com डालेंगे और आउटगोइंग सर्वर में S M T P dot Gmail dot com डालेंगे। यही सेम पोर्ट इनकमिंग आउटगोइंग के जो भी पोर्ट्स होते हैं, ये आपका 2003, 2007, 2010, 2013, 2016, 2019, 2020, 21 के माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के आउटलुक में जब भी आपका पर्सनल Gmail अकाउंट कॉन्फ़िगर करते हैं सेम पोर्ट होता है। कभी-कभी थोड़ा सा एस एस एल या टी एल एस या नंबर्स चेंजेस होते हैं, अदरवाइज सेम होता है। आपको Gmail में जाने के बाद वहाँ पे आपको अकाउंट्स में जाने के बाद वहाँ पे आपको एप्लीकेशन यानी कि ऐप पासवर्ड डालना पड़ता है। जिस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे हमें पासवर्ड पॉपअप आया है। Don't worry, हम क्या करेंगे, फिर से हमारा Gmail अकाउंट लॉगिन करेंगे जो हमने लॉगिन कर रखा है। अगर नहीं किया है तो लॉगिन कर लेंगे। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे हमें क्या करना है, गूगल अकाउंट्स में जाना है।
यहाँ पे हमारा गूगल अकाउंट्स में जाना है, राइट हैंड साइड पे जहाँ पे हमने कर्सर को लेके गए थे। गूगल अकाउंट्स में जाने के बाद सेटिंग में जाना है। जो सेटिंग यहाँ पे होगा वही सेम सेटिंग आपका 2007, 10, 13, 16, 19, 21 हर एक एम एस ऑफिस में होगा। अगर आप पर्सनल जीमेल यूज़ कर रहे हैं कॉन्फ़िगर करने के लिए तो आई मैप को इनेबल करना है, सेव चेंजेस करके बाहर आ जाना है, ठीक है। फिर से मिनिमाइज़ करके सेम रिमेंबर पासवर्ड करके ओके करते हैं, देखते हैं कि वो एक्सेप्ट करता है कि नहीं करता है। नहीं एक्सेप्ट करेगा तो कोई बात नहीं, एक और स्टेप है, हम दोबारा वो सेम ट्राई करेंगे जहाँ पे ऐप पासवर्ड माँगता है। चाहे आपका जीमेल अकाउंट हो, चाहे आपका याहू मेल अकाउंट हो, सेम टाइप करना होता है। याहू के भी मैंने वीडियोस अपलोड कर रखे हैं किस तरह से आपके पर्सनल याहू को आप कॉन्फ़िगर कर सकते हैं। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पे Microsoft Office 2013 सिलेक्शन लीजिए, वहाँ उसके अंदर आपको मिल जाएगा। जिस तरह से आप देख रहे हैं यहाँ पे हमने सिक्योरिटी में आना है। सिक्योरिटी में आने के बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे और हमारा already two step verification on है तो उसकी हमें टेंशन नहीं। यहाँ पे ऐप पासवर्ड है, ऐप पासवर्ड पे हम सिंगल क्लिक करेंगे, यहाँ पे हमारा जीमेल का पासवर्ड डालेंगे। अगर आपके ईमेल में टू स्टेप वेरिफिकेशन इनेबल नहीं है तो सबसे पहले इनेबल करना होगा, उसके बाद आपको ऐप पासवर्ड के लिए ऑप्शन आता है, ठीक है। अगर आपका टू स्टेप वेरिफिकेशन इनेबल नहीं रहेगा तो गाइज़ आपको ऐप पासवर्ड के लिए ऑप्शन नहीं आएगा। इन चीज़ों का ध्यान रखना है। सबसे पहले हमें टू स्टेप वेरिफिकेशन ऑन करना है और उसके बाद हमें ऐप पासवर्ड का ऑप्शन आता है। यहाँ पे हमें जो भी हमारा नंबर रहेगा उसमें हमें एक वेरिफिकेशन कोड आएगा और यहाँ पे वो कोड मैं टाइप कर रहा हूँ और जस्ट नेक्स्ट करूँगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे सेलेक्ट ऐप आ रहा है, मैं इसको मेल सेलेक्ट करूँगा क्योंकि मैं आउटलुक में ईमेल कॉन्फ़िगर करने वाला हूँ। विंडोज़ कंप्यूटर है हमारे पास, इसको जनरेट करेंगे। ये वन टाइम पासवर्ड जनरेट होता है, इसको हम टोटल को कॉपी कर लेंगे, राइट क्लिक करके सेलेक्ट करके इसको डन कर देंगे। और जहाँ पे हमारा आउटलुक में पासवर्ड मांग रहा है, पॉपअप आ रहा है, वहाँ पे उसको कंट्रोल we यानी कि पेस्ट कर देंगे और इसको सेव करके रिमेंबर पासवर्ड करके ओके कर लेंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं हमारा आउटलुक कॉन्फ़िगर हो चुका है, इसमें हमें पासवर्ड नहीं मांग रहा है। अब हमें क्या करना है, हमारा जो आउटलुक कॉन्फ़िगर हुआ है वो लोड हो रहा है कि नहीं हम देखेंगे। यहाँ पे हम आएंगे I map dot Gmail dot com, Gmail वाले ऑप्शन पे आएंगे और इनबॉक्स में सिंगल क्लिक करेंगे।
ये देख सकते हैं ये सब हमारा प्रोसेसिंग है, जितने भी मेल्स हमने ऑलरेडी उसमें पहले से हैं वो यहाँ पे पूरा का पूरा मेल डाउनलोड हो चुका है और जो भी पेंडिंग हो गए वो भी धीरे धीरे डाउनलोड हो जाएगा। तो गाइज़ इस तरह से हमें यहाँ पे कॉन्फ़िगर करना है, बहुत ही इजी है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपको समझ में नहीं आता है तो दोबारा वीडियो को देखिए, अगर फिर भी समझ में नहीं आता है तो मुझे कमेंट करिए। लेकिन अगर एक बार आपने स्टार्ट टू एंड वीडियो को ध्यान से देख लिया तो आपको दोबारा किसी और टॉपिक या सेम वीडियो सेम टॉपिक के लिए किसी और दूसरे वीडियो को जाके विजिट करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें सिंपल है, पहले जब भी आप Gmail अकाउंट कॉन्फ़िगर करो, आपके पर्सनल Gmail अकाउंट को किसी भी माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के वर्जन पे, चाहे वो थ्री हो, सेवन हो, टेन हो, थर्टीन हो, सिक्सटीन हो, नाइनटीन हो या ट्वेंटी वन हो, ठीक है। सबसे पहले आपको क्या करना है, Gmail अकाउंट लॉगिन करना है। वहाँ पे आपको पॉप या IMAP जो भी आपको कॉन्फ़िगर करना है वो इनेबल करना है। सेटिंग में जाने के बाद मैंने इस वीडियो में ऑलरेडी दिखाया है। सेटिंग में इनेबल करने के बाद आपको सेम यहाँ पे टाइप करना है इनकमिंग मेल सर्वर और आउटगोइंग मेल सर्वर, उसके पोर्ट टाइप करना है और उसको नेक्स्ट करके देखना है। अगर वहाँ पे भी आपको पासवर्ड मांग रहा है तो सिंपल है, आपको गूगल अकाउंट में जाना है। गूगल अकाउंट में जाने के बाद वहाँ पे आपको टू स्टेप वेरिफिकेशन इनेबल करना है। अगर इनेबल है तो कोई बात नहीं है, अगर नहीं इनेबल है तो आपको इनेबल करना है। उसके बाद आपको ऐप पासवर्ड का ऑप्शन आता है, जो ऐप पासवर्ड में ऑप्शन आएगा वन टाइम पासवर्ड जनरेट होता है, वो पासवर्ड को आपको सिंपली कॉपी करना है। कॉपी करने के बाद जहाँ पे आपका आउटलुक का पासवर्ड पॉपअप आ रहा है वहाँ पे पेस्ट कर देना है। उसके बाद आपको वो पासवर्ड नहीं पूछेगा और आपका आउटलुक सक्सेसफुली कॉन्फ़िगर हो जाएगा। तो गाइज़ आई होप आप लोगों को इस वीडियो से कुछ सीखने को मिले। तो आई थिंक अगर आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिले तो मुझे भी अच्छा लगेगा, क्योंकि जिस तरह से मैंने मेरे चैनल का नाम रखा है Grow Your Knowledge, मैं खुद की नॉलेज को बढ़ाऊं और आप तक पहुंचाऊं, आप अपने नॉलेज को गेन करो, बढ़ाओ और दूसरे तक इस वीडियो को पहुंचाओ। ठीक है, thank you so much guys.